तो हेलो दोस्तो गुड मॉनिंग कैसे हैं आप सभी I hope कि दोस्तो सभी अच्छे होंगे और अच्छे से पड़ा ही का रहे होंगे तो दोस्तो समय बिलकुर नहीं है थीक है बिना किसी इंट्रॉडक्शन के साथ सीधा सुरू करते है कुष्ण कुष्ण है दोस्तो मुल्य हिरा मतलब कि आये हिरास ठीक है इस तरह से हमारे पास में कुश्र आ सकता है लेकिन आपको ध्यान रखना हिरास ठीक है या फिर ऐसे ही आ सकता है हिरास आये से अब क्या समझते हैं ठीक है व्यापार्थ अथ्वा पेशे में आये की गणना करते समय करदाता को द्वारा हिरास की कट अभी मूर्द संपत्यों का मौद्रिक्स मुल्य समय के साथ साथ धीरे-धीरे कम होता जाता है। बहुत ही सरल सब्दों में मुल्य का हिराश वहदर है जिस पर यह मुल्य गिरता है। इसलिए ये अधीगरण या खरीद के समय किसी परिज संपती के वर्तमान मुल्य की तुन्ना उसकी मूल लागत से करता है। उधारण के लिए एक कपड़ा निर्माता कंपनी पर विचार करके जिसने 2010 में रुपे में एक ट्रक खरीदा था। 2010 में रुपे में ट्रक खरीदा था, अपने डीलरों के साथ तैयार माल को परिवाहन के उद्देश से 50 लाग समय के साथ नियमित उप्योग से ट्रक का मुल्य हर साल घटता जाएगा, हर साल अपने ट्रक का वास्तवी घटा हुआ मुल्य निर्दारित करने के लिए कंपनी उस तो कोई भी उतने ही दामों पर नहीं लेगा, जितने दामों पर आपने उसको सोरूम से खरीदा है, उसके बाद अगर तुमने एक महीने, दो महीने चला ली तो और उसके रेट कम होते जाएगे इसी तरह धीरे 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 उसके जो मुल्य है वो कम होता चला इनमें वाहन, भवन, वाहन, मशीनरी, कारियाले, उपकरन, फरनीचर आदिसा मिल है, हाला कि भूमी इस सूची में नहीं आती, क्योंकि भूमी का मुल्य आम तोर पर केवल बढ़ता है, यह केवल पृतिकुल अर्थिक मंदी के दोरान ही कम हो सकती है, मतलब कि भूमी जो है, जमीन, खेती, खेत होते हैं, कोई भी भूमी से भूमी है, जिस भूमी पर भवन है, गहरबना हुआ है, कुछ भी भावन है, वो जो भूमी है, वो कभी भी हिरास नेमकार नहीं सिकार होती, क्योंकि उस पर हमेशा मुल्य बढ़ते हैं, एक आपातकाली निस्तितियाज है, वो अलग कंडिशन है जैसे कि कोरोन ने टाइम आया था ठीक है चलिए अब मुल्य हिरास के कारण क्या होते हैं दोस्तों देखे मुल्य हिरास का सबसे महत्पूर्ण कारण नियमी तूट फूट है लेकिन निश्चित रूप से यह एक मात्र कारण नहीं है निमलिखित कारण किसी संपत्ति के मुल्य को कम कर सकते हैं जैसे गिसा जा रहा है उपयोग या उपयोग से उत्पन मुल्य की हानी समय का प्रवा प्रौद्धोगी की कमाध्यम से एपरिचलन और बाजार बदलता है कहने का मतलब है दोस्तों आज आपने एक मुबाइल खरीदा धीरे धीरे वो मुबाइल के रेट कम होते जाएंगे ठीक है और उसके बाद में धीरे जितना ज्यादा उपयोग करोगे कभी उसका चार्जा खराब बदलना पड़ेगा आपको उसका कवर बदलना पड़ेगा कभी कुछ कभी कभी कुछ कभी कुछ इस तरह सो उसमें पैसे आप लगाते जाओगे ठीक है और फिर भी उसका मुल्य जितने में तुम खरीद करके लेकाए तो उतना नहीं रह जाएगा ठीक है इसी को बोलते हैं गिसा जा रहा ही कोई चीज है खरीदे हो घिसती जा रही ह तो उसकी rate कम हो जाते है ठीक है चलिए मुल्य एहरास की गंड़ना का उद्धिस से देखे लेखांकर नो कराधान के छेतर मुल्य हरास का व्यापिक प्रभाव पढ़ता है आईए से समझते हैं कि ऐसा क्यूं है कराधान में मुल्य हरास का क्या प्रभाव है देखे लेखां वी के लागत निर्धारित करने के लिए पिर्तीय रिकांग्कन वर्ष के दौरान परी संपत्य का मूल कम कर दिया जाता है और विवे के रूप में उसको लिखा जाता है कराधान में मुले हिराथ देखे कराधान कानूनी कर देन्दारियों के गणना करते समय हिरास मुल्य हिरास में कटोती करनी के नुमती देते हैं क्योंकि किसी परिसंपत्ति का मुल्य हिरास मुल्य लेखांकन के तहित विवे के रूप में लिखा जाता है नतीजतन आयका रधिरियम 1961 के तहित निर्धारी दरो पर संपत्ति का मुल्य हिरास किया जा स कर लाब और कटोती को लाब उठाना मुल्ले हिराश का अर्थ और उसकी बारी को कौ है समंझने के लिए आएए अब कुछ और मुल्ले हिरास का लेखांकन करते हैं देखे मुल्लेहरास का लेखांकन देखे चूकि मुल्लेहरास सीधे परिसंपत्यों पर लगाया जाता है इसलिए इसके लिए जर्णल प्रविष्टी में मुल्लेहरास खाता और संबंदित परिसंपत्य खाता सामिल होता है हमें मुल्लेहरास खाते में को डेविट करना ť एसेट sì, के लिए संपत्ती का मुल्य एक्सेस अुर्पे से कम होना ठीक है? राशी करोडो में और राशी, चलिए तो ये ये है नमूना, जो कम करते हैं काटते हैं, ठीक है? आगया ये कभी, अगया कभी कभी संचित मुल्य के लिए एक प्रावधान किया जा सकता है, जिसके बताती है ठीक है दोस्तों तो यहां पर हम करते हैं कुश्चन को समाब जल्दी से सभी में शेयर कर दीजिए ठीक है चलिए मिलते हैं नेक्स्ट कुश्चन के साथ दोस्तों जहिन